ये एक लोकल चाइना मार्केट सनियो चेसिस है, ठीक है। और ये चेसिस का बहुत कुछ प्रॉब्लम था, तो इसका E S T problem था। E S T फायरिंग होने के बजाय इसका बहुत प्रॉब्लम हो गया है। आउटपुट ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गया है और E S T supply resistance short हो गया है। ये सब कुछ मैं चेंज किया। चेंज करने का बाद लास्ट में एक प्रॉब्लम देखा और ये प्रॉब्लम के बारे में इसका वीडियो है, शुरू से लास्ट तक देखिए। आप थंबनेल पर सही देखा है, इसका सब कुछ voltage ok है, तब भी इसका E S T ऑन नहीं हो रहा है। तो आप ए, को इस वीडियो में voltage का साथ आपको दिखाऊंगा, तो इसलिए आप शुरू से लास्ट तक देखिए, ठीक है दोस्तों। तो आइए फास्ट ये देखिए, मैं मीटर को छह सौ डी सी रेंज पर सिलेक्ट किया है, ठीक है। और आप दो सौ डी सी रेंज पर सिलेक्ट कर सकते हो voltage चेक करने के लिए। तो फर्स्ट आपको दिखाऊंगा कि E S T सप्लाई, आप एक बार खुद देख लीजिए। ये जो E S T supply एक सौ दस वोल्ट जो होना चाहिए, ये एक सौ सात वोल्ट है, ये ओके है। और E S T ऑन होने के बाद ये एक सौ चौरासी लाइन पर voltage देखिए, ये सेमी voltage देखा जाता है। और दोस्तों इसका आउटपुट ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर पिन पर voltage देखिए, ये सेम वोल्ट है। लगता है कि इसका जो All voltage आउटपुट सेक्शन का जो जो होना चाहिए ये भी ओके है। उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि ड्राइवर सप्लाई voltage. दोस्तों देखिए, ये पिन से बीस वोल्ट ड्राइवर सप्लाई पर ड्राइवर चॉपर पर जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर होता है वहाँ पर सप्लाई जाता है। ये लाइन को आप एक एक करके स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। आप देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का बाद ये voltage सीधा चला जाता है ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर पर, ठीक है। इस पर voltage आप देख सकते हो बहुत डाउन है, क्योंकि लगता है कि E S T ऑन होने के बाद जिस तरह voltage शो होना चाहिए। तो दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर सेम voltage देखा जाता है, लगता है कि E S T ऑन है, लेकिन दोस्तों इसका E S T ऑन नहीं है। और उसके बाद ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर होता है, ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर पर भी voltage मौजूद है। और उसका बाद ये ट्रांजिस्टर का ये पिन जो बेस पिन, इस पर जो पॉइंट फोर वोल्ट होना चाहिए, लेकिन इस पर voltage नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये पिन पर voltage आना चाहिए तब भी इसका बाद आपको दिखाता हूँ। ये जो वर्टिकल सप्लाई ये भी ओके है, ये वर्टिकल आईसी शॉर्ट नहीं है और voltage भी ड्रॉप नहीं है। दोस्तों ये वर्टिकल आईसी का दो पिन पर voltage भी ओके है, ये voltage कम चल जाएगा। उसका बाद आपको जो दिखाऊंगा आप एक बार खुद देख लीजिए, जो फाइव वोल्ट और एट वोल्ट रेगुलेटर होता है, ये एट वोल्ट रेगुलेटर है। और देखिए ये एट वोल्ट रेगुलेटर से एट वोल्ट निकलता है, लगता है कि इसका स्टैंड बाई से ये से रिलीज़ है। और इसका जो फाइव वोल्ट पिन है रेगुलेटर का, इस पिन पर देखिए फाइव voltage ok है। तो दोस्तों क्या लगता है कि इसका स्टैंड बाई रिलीज़ हो गया है और स्टैंड बाई रिलीज़ ऑन होने का बाद ये ट्यूनर का इस पिन पर फाइव वोल्ट होना चाहिए। तो दोस्तों आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये पिन पर फाइव वोल्ट भी है, मौजूद है। तो उसका बाद एक्चुअली ये ट्यूनर पर फाइव वोल्ट जो होता है ये जाता है आईसी का थर्टी सिक्स नंबर पिन पर, ठीक है। ये लाइन को आप ट्रैक कीजिए और आपको एक बार दिखा देता हूँ कि देखिए ये जो थर्टी सिक्स नंबर पिन है ये पिन पर फाइव वोल्ट नहीं आएगा तो तब भी ई एच टी ऑन नहीं होगा। तो दोस्तों देख लीजिए इस पिन पर भी फाइव वोल्ट मौजूद है, ठीक है। और उसका बाद ये जो सप्लाई जाता है ये मेन प्रोसेसर आईसी का फोर्टी सेवन नंबर पिन पर, दोस्तों ये देखिए ये पिन पर भी voltage ok है, ठीक है। तो दोस्तों actually E H T on process के लिए जो जो voltage होना चाहिए थोड़ा सा मैं दिखाया, और अब डिटेल देखना चाहता हो तो आ, मैं दो वीडियो बना के रखा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो E S T on process का part-1 वीडियो है और दोस्तों E S T on process का part-2 video भी मैं बनाया, वो आप देख लीजिए। और दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाके आप टेलीग्राम ग्रुप और चैनल पर ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये इसका प्रॉब्लम के बारे में आपको डिटेल्स बताऊंगा। ये टीवी अभी ऑन नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो क्यों ऑन नहीं है इसका प्रॉब्लम अलग है, आपको दिखा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। आप देख लीजिए ये जो प्रॉब्लम होता है, फास्ट ये मीटर को मैं कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी जो मोड है, जो बार्जर मोड होता है, बार्जर मोड पर रख के आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैं वीडियो बहुत छोटा करके बनाने की कोशिश किया है, तो दोस्तों लास्ट तक देखिए। ये एक अलग सा प्रॉब्लम है, आप देख लीजिए ये जो मीटर का कंटिन्यूटी मोड है, तो आपको बता देता हूँ कि देखिए ये ट्रांजिस्टर का मिडिल पिन है और ये जो पिन होता है ये ऊपर वाला ये निगेटिव पिन होता है, जो इमीटर पिन, ठीक है। ये पिन निगेटिव होता है, निगेटिव के साथ कनेक्शन होता है, लेकिन दोस्तों ये पिन निगेटिव से आउट हो गया है। तो दोस्तों फास्ट एक बार आपको दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए जो ई एस टी का जो मेन नेगेटिव होता है और ये ट्रांजिस्टर का ये पिन निगेटिव का साथ कनेक्शन होना चाहिए, ठीक है। ये देखिए ई एस टी का नेगेटिव पिन और ये ट्रांजिस्टर का इमीटर पिन, ठीक है। इमीटर पिन देखिए कोई भी कनेक्शन नहीं है, क्यों नहीं है देखिए देखिए ये पिन से ये जो नेगेटिव पॉइंट होता है ये पिन पर एक जंपर भी देखा जाता है कुछ कुछ सेट पर, और रेजिस्टेंस भी देखा जाता है, ठीक है, ये पिन से, ठीक है। आपको दिखा देता हूँ क्लियर करके, देखिए अभी कनेक्शन नहीं है, क्यों नहीं है देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस देखा जाता है, कुछ कुछ सेट पर जंपर भी देखा जाता है। आपको उल्टा करके दिखा देता हूँ, देखिए देखिए ये एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस बहुत ही लो वैल्यू का रेजिस्टेंस है, two point two ohms, one ohms और थ्री पॉइंट थ्री ओम्स और टू वाट का रेजिस्टेंस, लो वैल्यू का कुछ भी रेजिस्टेंस हो सकता है। और दोस्तों जंपर भी हो सकता है। एक्चुअली ये रेजिस्टेंस प्रोटेक्शन का ऊपर काम करता है। ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने का बाद ये रेजिस्टेंस भी ओपन हो जाता है क्योंकि ई एस टी बनना बंद हो जाता है। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, इस पर मैं जंपर करके ही दिखाता हूँ। आपका पास रेजिस्टेंस है तो आप रेजिस्टेंस लगा दीजिए, ठीक है। तो मैं आपको जंपर करके दिखाता हूँ कि ये मैं निगेटिव के साथ कनेक्शन काट दिया, ठीक है। ये जो पॉइंट होता है ये निगेटिव पॉइंट है। आप ये लाइन का ट्रैक करेगा तो आपको देखने को मिलेगा ई एस टी, ये निगेटिव पिन के साथ कनेक्शन है, ठीक है। ये मैं सेट कर दिया, ठीक है दोस्तों। और उसका बाद आपको लाइन दे के एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। चलिए मैं सेट पर लाइन दे देता हूँ और उसका साथ थोड़ा सा voltage आपको दिखाऊंगा। मैं मीटर को दो सौ डी सी रेंज पर रख दिया है पहले और उसका बाद लाइन देता हूँ। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा मीटर को सेट कर लेता हूँ, थोड़ा सा रुकिए। तो दोस्तों देख लीजिए मैं सेट पर लाइन दे के आपको voltage एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं सेट पर लाइन दे दिया और उसका बाद एक बार देखिए ये ई एस टी सप्लाई ये एक सौ सात वोल्ट और देखिए ये एक सौ अस्सी वोल्ट का लाइन पर voltage आ गया क्योंकि लगता है ई एस टी ऑन हो गया। दोस्तों आप देख लीजिए ये टीवी ऑन हो गया है, ठीक है। तभी ये टीवी का थोड़ा सा और प्रॉब्लम है, ये बाद में मैं रिपेयर करूँगा। तो फर्स्ट जो प्रॉब्लम है ये देखा, ये अलग सा प्रॉब्लम है, तो ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। और ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं जो टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप का ग्रुप बनाया उसका लिंक मैं दे के रखा है, उस पर आप ज्वाइन हो सकते हो। और आपका प्रॉब्लम के बारे में आप लोग मेरा जो व्यूअर्स होता है आप अपना वो डिस्कस कर सकते हो ग्रुप पर आके। और मैं फेसबुक पेज का एक लिंक दे के रखा है, तो दोस्तों फेसबुक फेसबुक पे, पेज पर भी आप आ सकते हो। Thank you दोस्तों ये वीडियो पूरा देखने के लिए।